नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। pakistan से एक बड़ी खबर आ रही है और वाकई में शर्मसार करने वाली है। सुन करके सहसा यकीन नहीं होगा कि क्या pakistan की माली हालत, अर्थव्यवस्था इतनी खराब हो गई है कि अब वो rape पीड़िता से चार्ज वसूलेगा। आप जरा सोचिए, कोई भी rape पीड़िता जब जाती है फॉरेंसिक टेस्ट के लिए तो उसकी मानसिक स्थिति क्या होती है। और अब वही pakistan, उसका एक खैबर का मेडिकल कॉलेज यूनिवर्सिटी है, उसने फैसला किया है कि rape पीड़िता से वो पच्चीस हजार रुपया लेगा टेस्ट के लिए। चौदह फरवरी को कॉलेज यूनिवर्सिटी प्रबंध समिति की मीटिंग हुई है जिसमें ऐसे ही रेट डिसाइड किए गए हैं। डी एन ए टेस्ट के लिए अठारह हज़ार रुपये, यदि डेड बॉडी चौबीस घंटे के लिए रखी जाती है तो उसमें उसके लिए डेढ़ हज़ार रुपया लिया जाएगा। ऐसे ही कई टेस्टों के लिए सत्रह कुल टेस्ट है, उसने आ, फीस निर्धारित की है। लेकिन सबसे ज़्यादा जो आलोचना हो रही है, सोशल मीडिया पे बातें चल रही है कि pakistan की माली हालत इतनी ख़राब है कि वो rape पीड़िता से अब उसका चार्ज वसूलेगा, तो लोग इसकी आलोचना कर रहे हैं। अब ज़रा उसकी माली हालत पर गौर कीजिए। आपने सुना होगा सोलह रुपए की रोटी बिक रही है, आटा नहीं मिल रहा है, वाकई में वहाँ पे महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, अर्थव्यवस्था कंगाल है। यदि सिर्फ विदेशी कर्ज की बात करें तो चौहत्तर हज़ार अरब रुपए का विदेशी कर्ज है। आपने पिछले दिनों सुना होगा किस तरीके से सऊदी अरब और यू ए ई ने जब पैसा मांग लिया तो उसे चीन के शरण में जाना पड़ा। जैसे तैसे चीन से पैसा लेकर के उसने सऊदी अरब का लौटाया था। और इसी बीच में ये भी खबर आई कि हर पाकिस्तानी पे जो है पौने दो लाख का जो है कर्ज है, यानी कि अंदाज़ा लगाइए कि क्या वहाँ पे स्थिति हो रही है। और इमरान सरकार में इसमें से आधे हिस्से की आधा हिस्सा बढ़ा है। यही इमरान है जिन्होंने कि वायदा किया था चुनाव के दौरान कि वो आएंगे तो चीन की तरफ सी पी ई सी को लेकर के बहुत उन्होंने खिल्ली उड़ाई थी, भीख नहीं मांगेंगे, किसी से कर्ज नहीं लेंगे। और अब वही इमरान खान की सरकार है कि पैरों तले ज़मीन खिसक रही है, खाने को रोटी नहीं, और अब rape पीड़िताओं से जो है ये वसूली होगी। तो उससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि pakistan किन परिस्थितियों से गुजर रहा। हाँ, वो एक काम में पीछे नहीं रहता है। जब कभी भारत का मौका आएगा, जब कहीं कश्मीर का मौका आएगा तो वहाँ पे न बोलने से चूकता है, न भारत की घेराबंदी करने से चूकता है। चाहे भारत उस उसको लाख समझाए चेताए, लेकिन उससे उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो उसका चीन से याराना है, लिहाजा भारत को घेरने का कोई मौका वो नहीं छोड़ता। खैर, वो जो करना है सो करे, लेकिन rape पीड़िताओं को तो बख्श दे, अदरवाइज इस फैसले को लेकर के बवाल होने वाला है। तो आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए इन खबर। Thank you.